Hello, hi everyone, welcome back to the channel. इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। इससे पहले दो वीडियोज और बन चुके हैं, यदि आपने नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट रहने वाला है वीडियो, आपको अंत तक देखना है। चलिए शुरू करते हैं। Arittapatti has been notified as the first biodiversity heritage site of which state? Arittapatti को किस राज्य के पहले जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में अधिसूचित किया गया है? Option A Kerala, option B Tamil Nadu, option C Telangana या फिर ऑप्शन डी उड़ीसा। देखो मैं आपको बता दूं, हेरिटेज साइट जो बनती है किसी भी साइट की, जो बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट बनती है वो इसलिए बनती है क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी स्पीसीज हैं, कुछ ऐसी जैव विविधता है जो बहुत यूनिक है, कहीं पे वो नहीं है। जहाँ पे थ्रेटेंड स्पीसीज की बात करें या फिर रेयर स्पीसीज की बात करें तो वो देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा इतना सारा बायोडाइवर्सिटी एरिया है वहाँ पे, इतनी विविधता है कि उसको हेरिटेज साइट बनाना इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि वो एक पर्यटकों के लिए या फिर पूरे देश के लिए बहुत गर्व की बात हो जाती है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तमिलनाडु ऐसा स्टेट बना है, तमिलनाडु का पहला ये बना है फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट। इसके अलावा इंडिया में इससे पहले 34 और थे, इसके साथ 35 हो गए हैं। एंड इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के साथ ही 35 हो गए हैं। इसके अलावा पहला, पहले की बात करेंगे, पहला बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट कौन था, तो ये था बेंगलुरु कर्नाटक से नल्लूर टैमरिंड ग्रोव। 2007 में इसको इंक्लूड किया गया था। और यदि तमिलनाडु की इसकी बात करें जो ये पहला बना है तो इसमें 250 से ज़्यादा स्पीसीज बर्ड की हैं। इसके अलावा लेगोर फैल्कन, शाहीन फैल्कन, ये सब बर्ड की स्पीसीज इसमें देखने को मिल जाएंगी आपको। क्वेश्चन नंबर 2 पे आ जाते हैं। Who has been appointed as election commissioner of India in November 2022? November 2022 में कौन बने हैं election commissioner of India? Option A Abhishek Singhvi, option B Mukul Rohatgi, option C Harish Harish Salve, option D Arun Goel. तो अरुण गोयल बने हैं, ये रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं और अभी इनके जो अपॉइंटमेंट है उस पर सुप्रीम कोर्ट में थोड़ी बहस चल रही है, तो इसलिए अभी बिल्कुल कुछ श्योर नहीं है, लेकिन ये बने हैं। इससे पहले राजीव कुमार थे, जो कि पहले जो सुशील चंद्र एक्सपायर हुए थे उनके बाद उन्होंने पद ग्रहण किया था। ठीक है, ऑप्शन डी इसमें सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Donyi Polo airport has been inaugurated in which state? Option A Haryana, option B Arunachal Pradesh, option C Uttar Pradesh या फिर ऑप्शन डी गुजरात। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश में डोनी पोलो एयरपोर्ट को इनॉग्रेट किया गया है। तो ये इसकी इमेज है, आप देख सकते हैं। As per the World Energy Outlook 2022 report, global emission will peak by which year? विश्व ऊर्जा आउटलुक 2022 रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक उत्सर्जन किस वर्ष तक चरम पर होगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 2025 तक जो ग्लोबल एमिशन है वो पीक पर हो जाएगा। तो हमारे लिए खतरे की बात है कि हम ऐसा कर रहे हैं कि हम ग्लोबल एमिशंस में बढ़ावा दे रहे हैं।
तो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा ये रिपोर्ट तैयार की जाती है जिसका नाम है वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक। इसके साथ कुछ और रिपोर्ट्स देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट है, जिसे इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड रिलीज करता है World Economic Outlook and Global Financial Financial Stability Report, ये दोनों आईएमएफ के द्वारा रिलीज करी जाती हैं। वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये जो डूइंग बिजनेस रिलीज करी जाती है जो कि बहुत ज़रूरी है। And United Nation Development Programme की बात करें तो इसके द्वारा Human Development Index, Sustainable Development Goals and Gender Inequality Index ये यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा रिलीज करा जाता है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की बात करें तो इसके द्वारा Global Environment Outlook and Emission Gap Report जारी की जाती है। अपने अगले क्वेश्चन पे आते हैं। राजसमंद डिस्ट्रिक्ट जो कि राजस्थान में है, इसने एक स्टैचू बनाई है जिसका नाम है विश्वास स्वरूपम, जो कि नाथद्वारा में बनाई है। And which deity is Vishwas Swarupam, Vishwas Swarupam किसकी मूर्ति है? ठीक है, तो ऑप्शन डी इसमें सही है, शिव जी की मूर्ति है, सबसे लंबी ये बनाई जा रही है राजस्थान में, और विश्वास स्वरूपम भगवान शिव जी को कहते हैं। ऑप्शन डी इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which is the busiest airport in the world as per the aviation analytics company official airline guide. तो इसका जो सही उत्तर है वो है option B, Hartsfield Jackson Atlanta International Airport ऐसा बन गया है जो सबसे बिजी है एयरपोर्ट है वर्ल्ड में। ठीक है, याद रखना, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। India's first privately built rocket जो कि अभी इसरो ने लॉन्च किया है, इस रॉकेट का क्या नाम है? Option A Aryabhata, option B Microsat, option C Vikram S, option D EMISAT. इसका सही उत्तर है option C Vikram S. Next question है, in which country the joint military exercise Lamite 2022 जिसका नाम है वो किस it between the Indian Army and Seychelles Defence Force was conducted. कहाँ पे कंडक्ट की गई है ये लेमिटे 2022? ये की गई है सेशल्स में कंडक्ट, एंड ये होती है इंडिया एंड सेशल्स के बीच। सेशल्स की बात करें तो ये अफ्रीका के पास एक कॉन्टिनेंट है सेशल्स। इंडिया यहाँ पे है, देखो इंडिया के ये वेस्ट साइड में पड़ता है, ठीक है, इंडियन ओशन में पड़ता है सेशल्स। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, इसके साथ कुछ और इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइजेस देख लेते हैं जो एग्जाम्स के लिए ज़रूरी हैं। तो देखो वज्र प्रहार इंडिया और यूएसए के बीच होती है, युद्ध अभ्यास भी इंडिया और यूएसए के बीच होता है। संप्रति ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है एग्जाम्स में, इंडिया और बांग्लादेश के बीच। Mitra Shakti is also, Mitra Shakti is conducted between India and Sri Lanka. Maitri exercise जो कि इंडिया और थाईलैंड के बीच में है, याद रखना। Nomadic Elephant India and Mongolia के बीच में है। गरुड़ शक्ति इंडिया एंड इंडोनेशिया के बीच में है। शक्ति एक्सरसाइज इंडिया और फ्रांस के बीच होती है। धर्मा गार्जियन इंडिया और जापान के बीच होती है। सूर्य किरण इंडिया और नेपाल के बीच होती है। And hand in hand exercise India और चाइना के बीच होती है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं।
Which state is the host of fifty third edition of International Film Festival of India? कौन सा राज्य भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के तिरपनवें संस्करण का मेजबान है? तो ये है ऑप्शन सी गोवा है। गोवा बना बना है जो कि फिफ्टी थर्ड एडिशन को होस्ट करेगा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, थ्री डे ग्राउंडनट फेस्टिवल जिसका नाम है कडाले काई परिश, तो, तो किस शहर में ये मनाया गया? ये मूंगफली उत्सव है, तो ये मनाया गया है ऑप्शन ए बेंगलुरु में। तो मूंगफली का तो वैसे ही सीजन आ गया है, अब सर्दियाँ आ गई हैं। Which Indian city became the first city in the South Asia to top COP's climate action list in November 2022? कौन सा भारतीय शहर नवंबर 2020 में सीओपी की जलवायु कार्रवाई सूची में शीर्ष पर पहुंचने वाला दक्षिण एशिया का पहला शहर बन गया? यानी कि इन्होंने बहुत अच्छे कदम उठाए हैं, तो ये है option C Mumbai. Okay, next question पे आते हैं अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ममलूम केव जो कि किस स्टेट में है, ये पहली इंडिया की जियो हेरिटेज साइट बन गई है जो कि यूनेस्को के द्वारा रिकॉग्नाइज करी गई है। तो ये मेघालय में है, देखो याद रखना एक्रोनियम से एम एम महामूम सॉरी मोमलू एंड ये मेघालय में है। Where was India second national model Vedic school inaugurated recently? India का दूसरा वैदिक स्कूल कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ है? ये हुआ है पुरी उड़ीसा में, ठीक है। पहला कौन सा था? पहला था राष्ट्रीय आदर्श वेद विद्यालय, वो उज्जैन मध्य प्रदेश में था। एंड ये जो अब बना है इंडिया का second national model Vedic school, ये पूरी उड़ीसा में है, है ना। चलिए, इंडिया का पहला aqua park, India first aqua park किस स्टेट में बना है? तो ये है एस्टेब्लिश होगा, ये होगा अरुणाचल प्रदेश में। याद रखना, पहला एक्वा पार्क यानी कि जो पानी से रिलेटेड है अरुणाचल प्रदेश में होगा। कौन सा स्टेट ने लॉन्च करी है चाइल्ड फ्रेंडली पुलिस स्टेशन? तो ये करी है उड़ीसा ने। Which among the following countries has won FIFA under 17 women's World Cup 2022? तो किसने जीता है? स्पेन ने। According to a report is released by UNHCR, अक्टूबर में जिसने रिपोर्ट रिलीज करी है, कौन सी कंट्री होस्ट करेगी लार्जेस्ट, किस कंट्री ने सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट रिफ्यूजी पॉपुलेशन को अपने देश में स्थान दिया है? तो यह है टर्की की। कितनी बड़ी बात है कि रिफ्यूजी उनके यहाँ पे शरण ले रहे हैं। टर्की ऐसा पहला कंट्री, टर्की ऐसा कंट्री बन गया है। नील पवन बरुहा जो अभी हाल ही में एक्सपायर हुए, वो किस किस प्रोफेशन से थे? तो वो थे आर्टिस्ट से रिलेटेड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which country became the biggest fertilizer supplier to India in the first half of fiscal year 2022-23? वित्त वर्ष 2022-23 की पहली छमाही में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा उर्वरक आपूर्तिकर्ता बन गया? तो ये बन गया है सी रसिया। रसिया हमारा बिगेस्ट फर्टिलाइजर सप्लायर बना है। रसिया की बात करें तो इसके कैपिटल है मॉस्को एंड इसके प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, करेंसी है Russian rouble and prime minister है मिखाइल मिशुस्तिन।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, खजुराहो टेम्पल किस डायनेस्टी के द्वारा बनवाए गए थे? तो ये थे चंदेल। बहुत फेमस क्वेश्चन है, बहुत फेमस इसका आंसर है, चंदेल डायनेस्टी के द्वारा ये बनवाए गए थे। ठीक है, तो एक group of Hindu and Jain monument है एंड छतरपुर छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है मध्य प्रदेश में। इसके अलावा ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। क्वेश्चन नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। The world most powerful active rocket जिसका नाम है फॉल्कॉन हैवी, किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लॉन्च किया है? सबसे हैवी रॉकेट है ये, मोस्ट पावरफुल एक्टिव रॉकेट बना है ये, तो ये है option B, option D, SpaceX ने ये लॉन्च किया है। इसका नाम है फॉल्कन हैवी। ठीक है, याद रखना, स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है पहली बार तीन सालों में। अब अपने अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे बढ़ते हैं। इंटरनेशनल लिटरेसी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है एट्थ सितंबर को। PM Shri Yojana which was launch recently is associated with which field? तो एजुकेशन से रिलेटेड है। यहाँ पे जो क्लासरूम है उनको अपग्रेड कर दिया जाएगा, अपग्रेड किया जाएगा। Who wins Zurich Diamond D League final 2022 in Switzerland? तो इन्होंने जीता है नीरज चोपड़ा ने। ठीक है, how long did All India Institute of Ayurveda, जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत है, तो इन्होंने कंडक्ट किया है आयुर्वेद डे 2020 प्रोग्राम। कितने दिनों के लिए? सिक्स वीक के लिए, जो कि ट्वेल्व सितंबर से ट्वेंटी थ्री अक्टूबर तक चला था। Which state has launched a loan scheme Mahila Nidhi for social and economic development of women through loans? तो ये करी है राजस्थान ने। राजस्थान से पहले ये तेलंगाना ने भी करी थी। बहुत अच्छी स्कीम है। महिला निधि का मतलब है जो महिलाएं हैं उनको लोन प्रोवाइड करना, और अच्छी पहल है कि किसी को ज़रूरत है, किसी महिला को कोई अपना स्टार्टअप शुरू करना चाहती है या फिर किसी को ज़रूरत है, तो बहुत अच्छी पहल है महिला निधि। तो इसमें क्या होगा, इसमें देखो अगर आपको चालीस हज़ार तक का लोन लेना है ना, तो वो अड़तालीस घंटे में आपका अप्रूव हो जाएगा। एंड आपको यदि अड़तालीस चालीस हज़ार से ऊपर लेना है तो वो एक वीक के अंदर, तो वो फिफ्टीन डेज़ के अंतर्गत आपका अप्रूव हो जाएगा। ऐसा इसमें लिखा है, रियल में पता नहीं है। Who became the first Indian female wrestler to won two medals at world championship? World championship में पहली महिला खिलाड़ी रेसलर कौन बन गई हैं जिन्होंने दो मेडल जीते हैं? ये बन गई हैं Vinesh Phogat. International day for protection of ozone layer कब मनाया जाता है? सिक्सटीन सितंबर को। कौन सा नेशनल पार्क जो है इसने चीता को री इंट्रोड्यूस करेगा? इसका नाम है कुनो नेशनल पार्क एंड ये मध्य प्रदेश में है। इसके अलावा मध्य प्रदेश में कुछ और भी इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जैसे कहाना है, पेंच है, सतपुड़ा भी हमारा मध्य प्रदेश में है। इसके अलावा पन्ना, ये सब, बांधवगढ़, ये सब मध्य प्रदेश में है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। Who is the first Indian to win four medals at world wrestling championship? तो इसका नाम है बजरंग पुनिया। ठीक है, बजरंग पुनिया ऐसे पहले इंडियन बने हैं जिन्होंने चार मेडल जीते हैं वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में, याद रखना। गवर्नमेंट का पहला फ्लैगशिप गवर्नमेंट का flagship programme make in India को कितने साल हो जाएंगे? पच्चीस सितंबर को कितने हो गए हैं? तो ये हो गए हैं आठ आठ साल हो गए हैं। ठीक है, 2014 में शुरू हुआ था। In which state is Mahakal Lok project located? तो ये है उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है ये Mahakal Lok project. Who became the first Indian woman to clock sub 13 second in 100 metre hurdle में इन्होंने 13 सेकंड में जो है इंडियन वुमेन ये जीत गई हैं, तो ये है ज्योति याराजी, ठीक है। 100 मीटर को इन्होंने 13 सेकंड में ही पार कर लिया है, तो ये बन गई हैं ज्योति याराजी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है फॉर्मर इंडियन क्रिकेटर क्या नाम है उनका जो कि अपॉइंट हुए हैं new president of board of cricket council in India? तो ये है रोजर बिन्नी इनका नाम है, याद रखना। कौन सा स्टेट होस्ट करेगा Khelo India national university game 2023 and 24 में? ये करेंगे उत्तर प्रदेश के द्वारा होस्ट किया जाएगा, याद रखना। कौन इलेक्ट हुआ है new president of Slovenia in 2022? तो ये हुए हैं Nataša Pirc Musar. What is the theme of India G twenty presidency in 2022 and 23? Important question है। वासुदेव कुटुंबम इसका नाम है। एंड वसुदेव कुटुंब, वसुदेव कुटुंबकम इसका मतलब होता है कि जो पूरा वर्ल्ड है इज़ वन फैमिली, सभी जो लोग हैं वो एक फैमिली हैं, ठीक है। Whole world is one family. Next question है हमारा which country was the I two U two summit held? तो देखो ये कौन कौन सी कंट्री इंक्लूडेड है, ये क्वेश्चन तो मैंने कहीं और पे भी देखा था, करोड़पति में किसी से पूछा था ये। इसका नाम है India, Israel, UAE and USA, ठीक है, याद रखना। What is Har Ghar Dastak 2.0 campaign? तो इसका आंसर है ये कोरोना से रिलेटेड है, ठीक है, डोर टू डोर कंपेन है ये, एंड कोविड से रिलेटेड है कि कोविड के बारे में जानकारी देना एंड ताकि जो लोग हैं वो थोड़े और अवेयर हो जाएं और इंडिया अवेयर हो जाए कि वैक्सीनेशन के बारे में, कि वैक्सीनेशन के बारे में उन्हें अवेयर किया जाए कि वैक्सीनेशन लगाना कितना ज़रूरी है, ठीक है। 2.0 ये जब कोविड की सेकेंड वेव आई थी तब लॉन्च हुआ था ये। कौन सा एयरपोर्ट फर्स्ट एयरपोर्ट बन गया है कंट्री का जो fully hydro and solar power electricity से रहित है, से फुल है, तो ये बन गया है Indira Gandhi national international airport and ये दिल्ली में है। ईरान ने लॉन्च किया है solid fuelled rocket in space in 2022। इस रॉकेट का क्या नाम है? इसका नाम है जुल जाना, जुल जाना, ठीक है। In which year India has been selected as the host of ICC women's cricket world cup? 2025 में इंडिया होस्ट करेगा। Where did DRDO and Indian Navy successfully test fire vertical launch short range surface to surface air missile? तो इसका कहाँ पे होगी? यहाँ पे होगी चांदीपुर को off the coast of Odisha. Next हमारा क्वेश्चन है where was the fourth India Philippines strategic dialogue held? ये हुआ है मनीला में। सेल वोमेन सिक्योरिटी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 26 अगस्त को। Youngest and fastest female swimmer in the world कौन है to swim across the Palk Strait? Palk Strait, Palk Strait के अराउंड स्विम करने वाली इंडिया की पहली यंगेस्ट और फास्टेस्ट फीमेल स्विमर कौन बनी है? तो ये बनी है जिया राय।
Indo Pacific regional dialogue 2022 में कौन सा सिटी है जो होस्ट करेगा? ये बने, ये है न्यू दिल्ली। संगाई फेस्टिवल, ये जो कल्चरल फेस्टिवल कौन से स्टेट में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है मणिपुर में। ऑपरेशन गंगा क्या है? तो ये है भारतीय नागरिकों को यूक्रेन से लाने के लिए निकासी योजना। यूक्रेन में जो लोग फंस गए थे तब ऑपरेशन गंगा चालू हुआ था। आप सब लोग मेरी आवाज़ के इतना पीछे लग गए हैं कि मुझे तो अब जाके पता लगता है, एहसास होता है कि मेरी आवाज़ इतनी बेकार है, तो मुझे बोलने में भी कभी-कभी डर लगता है। आप लोग ही मुझे बताइए फिर कि मैं क्या करूँ कि थोड़ी अच्छी हो जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। 216 feet tall Statue of Equality has been inaugurated at Hyderabad in the memory of which saint? तो किसकी मेमोरी में स्टेटस ऑफ इक्वलिटी जिसकी लंबाई है 216 फीट, तो कहाँ हैदराबाद में ये इनाग्रेट हुई है, तो कौन से सेंट थे वो? तो रामानुजाचार्य की उसमें हुई है ये। Which player wins the world game athlete of the year award 2021? किसने जीता है ये? तो ये जीता है पी आर श्रीजेश ने। Who is the poet was awarded Sahitya Akademi award 2021 in Urdu language? तो ये है चंद्रभान ख्याल, इन्होंने जीता है साहित्य अकेडमी अवार्ड 2021। जब when was the PM care for children scheme launched, कब हुआ था ये लॉन्च? तो ये हुई थी 29 मई 2022 को। ये भी पूछ लिया जाता है कि स्कीम कब लॉन्च हुई थी। जो ये हमारे वनडे एग्जाम्स होते हैं, जो हमारे एसएससी वगैरह के एग्जाम्स होते हैं, इनमें पूछ लिया जाता है कि कब हुई थी launch. Which country has recently passed its free trade agreement with India? कौन सी कंट्री ने अपना पहला अपना फ्री ट्रेड एग्रीमेंट इंडिया के साथ लॉन्च किया है? तो ये ऑस्ट्रेलिया ने। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब होता है कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ऑस्ट्रेलिया की हैं, कुछ इंडिया की हैं, जो वो बहुत सस्ते दामों में या फिर ट्रेड एग्रीमेंट में फ्री रहेगा, उस चीज़ उस लेवल पे वो एक दूसरे से ट्रेड करेंगे, यानी कि बहुत ही मिनिमम मिनिमम एकदम बहुत ही कम रेट पे, ठीक है। यानी कि जो एक्सपोर्ट वगैरह इंपोर्ट ड्यूटीज़ लगती है वो नहीं लगेंगी, सब कुछ फ्री कर दिया जाएगा। Which forum launched the loss and damage fund to support poorer countries? किसने लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है कॉप 27। कॉप 27 क्लाइमेट से रिलेटेड है, तो जितनी भी कंट्रीज़ इकट्ठी होती हैं वो जो पुअर कंट्रीज़ हैं उनको लॉस एंड डैमेज फंड में हेल्प करेंगी, ठीक है, याद रखना। As per the global information technology report 2022, which country top the network readiness index? तो ये है यूएसए। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स का मतलब होता है डिजिटल टेक्नोलॉजी में अपने आप को अवेलेबल करना, रेडी करना। तो इसमें यूएसए बन गया है जो टेक्नोलॉजी के टेक्नोलॉजी के टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में सबसे पहले स्थान पे बन गया है। As per the recent OECD report, what is the GDP forecast for India for fiscal year 2023? तो इसका आंसर सही है 6.6% उन्होंने अनुमान लगाया है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। The European Parliament has designated which country as the state sponsor of terrorism? तो इन्होंने रसिया को कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, operation Turtle Shield was launched by which country? तो ये इंडिया के द्वारा लॉन्च हुआ है, यानी कि जो कछुए होते हैं, कछुए, ठीक है, उनको बचाने के लिए, उनको बढ़ावा देने के लिए, उनकी जनरेशन को बढ़ाने के लिए, तो यह इंडिया ने शुरू किया है। कौन सी एशियन कंट्री ने रिलीज किया है सुसाइड प्रिवेंशन पॉलिसी? तो ये लॉन्च किया है इंडिया ने। Which Indian was confirm the U N E P Champions of the Earth Award in 2022? तो ये हैं पूर्णिमा देवी बर्मन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which union ministry is associated with the nutrient waste subsidy scheme? कौन सा केंद्रीय मंत्रालय पोषक तत्व आधारित सब्सिडी योजना से जुड़ा है? Option A Ministry of Rural Development, option B Ministry of Chemical and Fertilizer, option C Ministry of Agriculture and Farmer Welfare, option D Ministry of Urban and Housing Affair. इसका सही उत्तर है option B Ministry of Chemical and Fertilizer ने ये लॉन्च की है, एसोसिएटेड है इससे। तो देखो जो यूरिया वगैरह होता है उसमें कितने न्यूट्री न्यूट्रिएंट वेस्ट सब्सिडी देनी है उस हिसाब से ये स्कीम है, जैसे फर्टिलाइज़र होते हैं ताकि किसानों की हेल्प हो पाए। इसका सही उत्तर option B Ministry of Chemical and Fertilizers. Next है, who has been honoured with the prestigious Friend of Liberation War by Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina? तो ये दिया गया है एडवर्ड मैम कैनेडी को। हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने देश के पहला डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पुरस्कार किसे प्रदान किया? तो ये किया है प्रोफेसर रमेश अरोड़ा को, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए है, who has been conferred with the Karnataka Ratna Award posthumously? Option A K Menon, option B Udupi Ramachandra Rao, option C G Madhavan Nair, option D K Sivan. तो इसी के साथ हमारी वीडियो समाप्त होती है। आई होप आपको अच्छी लगी हो एंड इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Thank you for watching.